आज के इस एपिसोड में डिस्कस करेंगे IEX स्टॉक के बारे में। पिछले दो दिनों में देखेंगे तो स्टॉक नियरली अराउंड 20 परसेंट से ज़्यादा की गिरावट दिखी है। कल भी 10 परसेंट, आज भी लगभग 10 परसेंट। आखिर ये गिरावट क्यों दिखी? क्या यहाँ से ये 20 और मतलब क्या कि ये पेनी स्टॉक बन जाएगा या ये फिर एक टर्न अराउंड स्टोरी यहाँ से लेगा? क्योंकि इतने बड़े कंपनी को इस प्रकार से न्यूज़ के बाद ऐसे तो है नहीं कि मतलब ठीक है बहुत छोटी कंपनी है, कुछ एक्शन नहीं लेगी। आगे आइए, इसके सभी बिंदु को पॉइंट्स बाय पॉइंट्स डिस्कस करेंगे। इससे पहले चैनल को सब्सक्राइब करके शेयर करें, डिस्क्रिप्शन के लिंक से अकाउंट ओपन कर लें और मार्केट साइंटिस्ट प्रीमियम के नाम से जो TELEGRAM है उसको ज्वाइन कर लें। आखिर ये गिरावट हुई क्यों, सबसे पहले तो इंपॉर्टेंट ये है समझना। यहाँ देखेंगे why Indian exchange share fail, आखिर क्यों गिरा है, इस प्रकार के सभी एडिटोरियल दिख रहे हैं। यहाँ देखें तो लगभग जो है 122 करोड़ के फंड का शेयर जो है वो एक्सचेंज होते हुए दिखा है 122 के प्राइस पे। यहां देखेंगे ये कारण है स्टॉक इन द न्यूज। क्या न्यूज है? CERC likely to undertake the process of market coupling in a timely manner. Market based economic dispatch function might move to POSOCO government organisation और move might take away IEX moat of being the platform for price determination. IEX क्या है, इस चीज को समझना पहले जरूरी है। IEX एक एक्सचेंज है, जैसे एनएसई बीएसई है, वहां पे पावर की ट्रेडिंग होती है। इस समय यहां देखेंगे तो बायर और शेयर मल्टीपल है और जो डिमांड और सप्लाई के बेस्ड पे किसी स्टॉक के प्राइस को हम निर्धारित करते हैं। उसमें और भी फंडामेंटल चीजें होती हैं, ईपीएस पी, लेकिन उसको इग्नोर करें, टेक्निकली बात को आसान भाषा में समझे। इस समय तक IEX खुद प्राइस को जो है रखती थी, जो भी यहां देखेंगे जो प्राइस रिसर्च करना होता था कि कितने प्राइस रखे जाएंगे, प्राइस डिटर्मिनेशन उसके पास था और बिडिंग का पावर उसके उसके पास था। IEX के अलावा PXIL एक अनदर एक्सचेंज था और यहाँ क्या था कि एक दूसरे के ट्रेडिंग पे दूसरे के एक्सचेंज से ट्रेड नहीं किया जाएगा। जिसके बाद गवर्नमेंट ने क्या किया, चूंकि इंडिया एक ग्रोइंग नेशन है और ग्रोइंग नेशन में पावर के डिमांड कंटिन्यूस बढ़ते दिखेंगे, उसको लेकर के इसने प्राइस पे कपलिंग करने के लिए एक ऑर्गेनाइजेशन, यहां देखेंगे गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन होगा पोस्को, जिसको संगठित करा है कि एक मार्केट प्राइस को कपलिंग किया जाएगा, फिक्स किया जाएगा, जहां IEX के मोट यानी जो इसके प्रॉफिट या मोनोपोली थी वो हटते हुए दिखेगी। और जब इस प्रकार के फियर आए तो लोग पैनिक हुए, रेटिंग एजेंसियां ने डाउनग्रेड करा और स्टॉक गिरता हुआ दिखा। यहां मैनेजमेंट एस एन गोयल जी की तरफ से क्या बयान आ रहा है, market coupling is when you couple different geographics, पहला बयान है। Don't understand why different exchanges within India need to coupled, don't think interpretation of market coupling is accurate, will need to watch construct it's a third party doing price.
प्राइस डिस्कवरी, इसके साथ देखेंगे अर्लियर मार्केट शेयर जो था लगभग 96% से 88% आते हुए दिखा है। यहाँ सिंपली गोयल जी का बात यह है कि थर्ड पार्टी कौन आ रहा है, क्यों इसके लिए कपलिंग किया जा रहा है, इस समय ये एक्यूरेट नहीं है इंटरप्रेट करना इस चीज में, और ज्योग्राफिकली डिफरेंसेस को देख करके मार्केट कपलिंग क्यों आप कर रहे हैं, ऐसा कुछ बयान इन्होंने दिया है। इसके साथ ही देखेंगे तो एंटीक्यू ने सेल करा है, ये सब तो मतलब भूखे लोमड़ी हैं, जब भी कुछ ऐसे न्यूज़ आए तो इनको तो अपॉर्चुनिटी चाहिए, यही सब न्यूज़ ट्रेंड हो रहा है। यहाँ देखें तो डिलीवरी अभी भी बहुत सारे लोग डिप्स को बाई कर रहे हैं। इसके साथ देखेंगे तो यहाँ ट्रेंड काफ़ी वीक है। जो लोग पेनी स्टॉक कह रहे हैं, I don't think so, ये नेशन ग्रोइंग है, पावर के कंजम्पशन के डिमांड बढ़ते दिखेंगे, आईएक्स कुछ ना कुछ जरूर करेगा, लेकिन मुझे लगता है कि टेक्निकली जब 52 वीक लो पे हो तो इसमें शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग से बचना चाहिए, इन्वेस्टेड हैं तो बने रहें। 80 से 98 के बीच का बाइंग मिले तो अगेन एक बाइंग किया जा सकता है। और यहाँ से जो मेरा एक्सपेक्टेशन है पहला 160 और 200 प्लस तक के लेवल नेक्स्ट 2 ईयर में दिख सकता है। शॉर्ट टर्म ट्रेडर कॉशन बढ़ते हैं।